मेरे राज रसिक मेरे शाम शाम कब आओगे कभ आओगे मेरे प्राड बलब मेरे प्राड प्रितम कभ आओगे कभ आओगे कभ आओगे कभ आओगे कभ आओगे शातो स्वरूप अखंड में बर्णन किये सिरले, दो रास पाच अर्ष अजिमा, बोज दियाना सिर स्वरूपों के, बोज दियाना सिर स्वरूपों के, जो लो इलम को हुक्में। हक की माई को लिया, हक की माई को लिने का तत्पर क्या है, मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, करने वाला मेरा प्राणिस्वर है। साहेब के हुक्में ये बानि गावत है महामत। हुप्म क्या हुआ? जो राजी के दिल के इक्षा। उनकी इक्षा से परमधाम में सब कुछ होता है, क्योंकि जब राजी का ही दिल सभी रूपों में है, तो राजी के दिल में जो इक्षा होगी वही तो होना होगा। जिस स्वालिला अद्वैत में एक राजी के सिवा कोई दूसरा नहीं है, तो ये कहना कि हमारी इक्षा से हो रहा है, ये कहीं न कहीं एक बहुत बड़े गुनाह को जन्म देता है। राजी के अत्रिक्त हमारा भी कोई अस्टित्व है, एक भ्रम है, लीला रूप में हम हैं, लेकिन हम राजी से अलग नहीं हैं, सागर की लहर, सागर कही रूप है। जब यह भावना आजाया, कि जो कुछ हो रहा है, उनके दिल के इक्षा से हो रहा है, तो माया हमारे से हट जाती है। जब हमारे सामने एक अहंग का संसार खड़ा हो जाता है, कि यह कारी मैंने किया, जब मैं है, तो माया जुड जाएगे। लेकिन इसका अर्थ यह नहीं सोचिए, कि आपका जीव गलत भी कारी करें, उसको राजी के हुकम पर छोड़ दीजे। आपने किसी को चांटा मार दिया, और कहते हैं कि राजी का हुकम था कि चांटा मार दो, मैंने मार दिया। तो यह हुकम नहीं है, हुकम के सिर दोस्ते बैटने सके मुमिन, आप दिन रात सोय रहें, संसारिक विश्यों में भागते रहें, और कहें कि राजी का हुकम होगा, तो राजी दर्सन दे देंगे, इसा नहीं होगा। आपको पहले अपना दिल देना पड़ेगा। अक्षरातित, सत्य और न्याय की मर्यादा का उलंगन उभी नहीं कर सकते हैं। इसलिए पद्मावती पूरी धाम में, दस वर्सों तक की होने वाली लिला में, स्वयम स्री जी अक्षरातित होते विए भी हर सुन्दर साथ से चित्वनी करवाते हैं, ताकि प्रकृत की मर्यादा तूटने ना पाए। जब वे चर्चा करते हैं, राची कावेस प्रकट हो जाता है, उनकी जगह सक्षात युगल सरुप दिखने लगते हैं। सुन्दर साथ इन नाइनों से युगल सरुप का दिर्चन कर रहा है बिना चित्वनी के, फिर भी प्रातः भी चित्वनी हो रही हैं। कौण कर रहा है। महामतिजी के धहाम्रदे में, वही राची बैठे हैं जो मुल मिलावे में बैठे हैं। और सुन्दर साथ उसी भाव से उनकी आर्थी भी उतार रहा है, लेकिन संध्या की जो आर्थी होती है, कंचन, थाल, चहुमुक, देवला, दीपक, जोध, प्रिकास, उसकी अंतिम चपाई क्या है? महामद चर्णोलाग। सुन्धर साथ तो महामदी जी के दामिर्दे में युगल शुरूब को मानकर उनकी आर्थी उतर रहा है, कि टिशी द्रावती जी के आत्मा कहे रही है, कि मैं अपने दामिर्दे में विराजमान, युगल शुरूब के चर्णों में पढ़ाम करती हूँ, यानि यहां सरीर अक्षरातीत नहीं है मिराज का तन अक्षरातीत नहीं है भले ही मिराज के तन को अक्षरातीत मान कर सुन्दर साथ उनकी आरती क्यों नहीं उतार रहा हूँ इसलिए हम किसी भी तन को देखें तो उस्तन में बैठे हुए इगल सरूप को देखें कहीं सिवा पुजा भी पदराई हो बासुरी है या नहीं या मुद्दा नहीं होता है राजी बागे से खुश नहीं होते हैं हमारी नजर चाहे आंतरिक हो चाहे बाय हमेशा इगल सरूप की खोज में हो किसी भक्त ने कहा है न अखिया हर दर्शन की प्यासी जदि हम किसी से घिर्णा के भाव रखते हैं आखे बद कर जदि उसके जीव के गुनाहों को नजर अंदाज करते हैं और यह सोचें कि इस जीव के उपर परमधाम की आत्मा है तो इस आत्मा के अंदर भी तो मेरा प्रानेस्फर ही युगल सरुप के रुप में होगा तो किसी न किसी रुप में हम माया से सरुथा प्रिथरक हो सकते हैं राग-द्यूश के बंधनों से अलग हो सकते हैं जिन विकारों को समाप्त करने में युगो युगो की तपस्याएं भी सार्थक परड़ाम नहीं देपाती वे आनयासी छुमंतर हो सकते केवल अद्वैत की भावना से इसलिए हमारे विचारों में हमारे ध्यान में हमारे मानस पठल पर युगल सरूब होना चाहिए और वही हमारी आत्मा के रूम-रूम की पुकार में होना चाहिए कि हर पल हमारे अंदर युगल सरूब की छवी अंकित रहे महामत जी की आत्मा कहे रहे हैं कि मेरे धाम दने आपके हुक्म से आपकी किरबा से मेरे तन से साटो सरूब अखंट मैं बर्नन की सिर ले आपने मुझे अदेश दिया कि इंद्राउती तुझे बर्नन करना है करने वाले तो आप है बर्नन करो रे रूजी हके तुम सिर दिया भार अर्स किया अपने दिल को माहे बैठाओ कर सिंगार इंद्राउती जी की आत्मा कहती है मेरे प्राणिस्वर अक्षरतीत तुने मेरे हिर्दे को अर्ष बना लिया है अब तु मुझे आदेश दे रहा है कि अंद्रावती वर्ण कर कर तू रहा है सुन्दर साथ सोच रहा है कि अंद्रावती वर्ण कर रही है और मुझे ही व Rio अक्ष्रतित की सुभा दे रहा है यदि तु मेरे हुर्दे में बास न करे तो मुझे अक्ष्रतित कौन मानने वाला है और मैं भी वर्डंट कर रही हूँ यह मान कर कि मैंने हक की मैलिया जो मेरी परात्म कतन है वो तेरह ही तो सुरूब है और यदि मैंने इस जीव की भामना से मप्त कर दी अपनी आत्मा के मूल सरुप परात्म को देखा और यह मान लिया कि मेरे परात्म को राजीय सुभा दे रहे हैं मेरी आत्मा को दे रहे हैं तो मेरे मुख से जो पाईया निकलती जा रहे हैं सुन्दर साथ भले ही मुझे अक्षरतीत का रूप मानता है लेकिन मैं जानती हूँ कि मैं आपकी अर्धांगनी हूँ और अर्धांगनी अपने प्राणिसर से अलग नहीं होती नहीं मेरा नक्स सिख तक जो परात्मकतन है वो आपका ही सरूप है संपूर परंधाम में आपके लिला है आपका सुन्दरी है आपका प्रेम है आपका अनंद है और आपसे भिन कोई दूसरा ने इसलिए इस काल मयो के ब्रहांड में हमारे तन से आश्चरजन कारी हो जाएं कितने भी सारा ब्रहांड हमारे चड़नों में आ जाए फिर भी हमें अपने उपर ये भाव नहीं देना होगा कि हमने ऐसा किया है यदि कहीं भी ये इसकी गंद आ जाती है तो हमसे एक अमिट गुना हो जाएगा जो हमिसा हमिसा के लिए परमधाम तक हमारा पीछा करता रहेगा क्योंकि अब तो परदा खुल गया है पहले तो था कि हम राजी आपको रिजाते हैं जब इस जागनी लीला में ये निर्णे हो जाता है एक मुल सरूप अक्षरातीत के सिवाई कोई दूसरा नहीं जो ये कर सके कि हमारा प्रेम बड़ा है जब एक अक्षरातीत का ही इसका हर जगह किल्डा कर रहा है उनका ही सरूप उनके हिर्दे का सरूप हर जगह दिश्टकोचर हो रहा है जो एक स्वालिला अद्वेत बाहदत में किसी सरूप की भेनता नहीं हो सकती तो हमें भी ये कलंक अपने उपर नहीं आने देना है आगे बर्णन आता है कि सातों सरूप अखंड मैं बर्णन किये सिरले सात सरूप कौन है? दो राज पांच अर्श जिम हपसे मेज सबसे पहले स्यामा जी का सिंगार उतरता है उसके पहस्यात राज जी का सिंगार उतरता है प्रानम के जो पांच प्रक्ण हैं ये पांच प्रक्ण दीब बंतर में जैराम कंसारा को प्रबोधित करने के लिए उतरती है इसलिए राज की जब वानी उतरित होती है स्यामा जी के सिंगार से अब समय समय पर सागर की वानी उतरती है पदमाती पूरी धाम में आने के पेस्चाथ और उसके पेस्चाथ सिंगार की वानी उतरती है सागर और सिंगार में राजी के पांच सिंगार का बढ़ा है दो सिंगार होते हैं तिसरी भूमका के जब बनो की सवारी में जाते हैं तो एक सिंगार राजी का विसेस होता है उसमें राजी के सिंगार में पाग के स्थान पर मुकुट की सुभा आ जाती है और दो सिंगार होते हैं जब बनों में सिंगार करते हैं इस तरह से आप दिखेंगे राश गरंथ में कहीं इजार का रंग के सरिया है तो कहीं निले रंग का है गुजराती में निले सब्दे के लिए लीला सब्द पुरेक होता है लेकिन सागर सिंगार की बाड़ी हिंदुस्तानी भासा में है इसलिए वहां हर जगा निले का अर्थ हरा करना उचित नहीं होगा प्रसंग के अनकूर निला और हरे का अर्थ हमें समझना होगा इंद्रावतित के आत्मा कह रही है कि राच्ची इस माया की बुद्धी से माया के तन से आपके एक-एक अंग का वर्ण करना कैसे संब्भव है इसलिए कहने की सोभा कालबूत को देई आपके दिल की में इच् किंद्रावति परमधाम की बाणी कहें तो मेरे तन से बाणी आतरित होती जा रही है आप बताएए जब आपने हफसे में मुझे ये सुभा नहीं दी थी तो क्या मैं एक अक्षर भी इसका कह सकती थी हम सुन्दर साथ को भी यह सोचना होगा कि जब हम धनी के चड़ों में आए नहीं थे तो हमारे पास क्या समर्द थे हम कहां के थे पुरुस बली नहीं होते हैं समय हुत बलवान कोल भील मारन लगे वही अरजुन वही बान हमें ये ध्यान रखना होगा जिस महाभारत में अरजुन की विर्ता के सामने कोई टिक नहीं सकता था उसी अरजुन को को भीलों ने मार मार कर सिर्खट जी की पत्नियों को उनके सामने से छिन लिया और अरजुन आसहाय हो कर देखते रहे गे समय का चक्र इतना बलवान होता है सिर्ष्टी में हर पदार्थ की एक सिमा है ये धाकता हुआ सूरज एक दिन सीतल हो जाएगा कुछ नहीं बचेगा या प्रत्वी नहीं रहेगी एक दिन ऐसा भी समय आएगा या अनन्त अकास भी नहीं रहेगा या सारी सिष्ट भी नहीं रहेगी हमारा ये छे फूट का लंबा तन है सौंदरी का पुतला है योवन से भरबूर है हम सरीर पर इतराते हैं धन पर इतराते हैं बद प्रतिष्ठा पर इतराते हैं कुछ कारिय हो जाते हैं उस पर इतराते हैं कि मैंने कर दिया कभी हमने सोचा है कि इसके पीछे किसकी सता कारी कर रही है हम कुछ भी करें सब कुछ राजजी को सौब दे यदि हम ऐसा करते हैं तो इत्वी धंदन होगा और हम होगे और उत्वी धंदन होगा हम प्रेम में बाजी मार ले जाएंगे लेकिन यदि हमने अपना प्रिस्ट खड़ा कर दिया राज जी के हुक्म को छोड़ कर हुक्म का उलंगन का ताथ पर क्या है? मौल सरुप की प्रेना से कुछ कारी होता है तो इसमें जिस ने हमारे हिर्दे में उपजाया जिस मौल सरुप ने हमारे हिर्दे में उपजाया उसी मौल सरुप ने तो अपनी किर्बा की सक्थी से उस कारी को संपाधित करवाया तो इसमीं हमारा क्या युगदान हो सकता है यहीं बात इस परकड़े में दर्चाही गई है चोलो हुप में इलम को कयान नहीं समझा है जिब तक हुप में से इलम समझा नहीं जाता है हम बानी पढ़ते हैं बानी की चुपईयों का हम अर्थ कर लेते हैं सागर गृंत में एक चुपाई इल्म की सागर में आती है स्री महामद कहे आई मौमिनों ए ऐसी कुझी बका इलम ए मेहर देखो मेह भूब की तुमको आप पढ़ाए खुद खसम राजजी हमें पढ़ा रहे हैं राजजी हमें जान दे रहे हैं यदि हम यह भावना ले ले कि यहान हमारा है हमारे जहिसा कोई नहीं तो अपन्तों कहीं नहीं घुना के भागी हो जा रह संभ इसका अनल कि नहींபட है कि एसिककई को ज्ञार इल्म दे रहे हैं किसी को कम यह तो सुबहर नहीं है कि राजजी पक्षपात करे ऐसा नहीं है महर सब पर महबूब की परपावे करनी माफ़क जिसकी जैसी करनी होगी उसके अनुशार ही उस पर महर होगी राजी बराबर सब के लिए अब प्रस्तिया है हमने अपने जीव को कितना कॉमल बनाया है हमने अपने जीव को कितना निर्मल बनाया है हमने अपने जीव के हिर्दे को राजी पर कितना समर्पित कर दिया है इसमें जो जितनी कुर्बानी करेगा जितनी हमारे हिर्दे में कुमलता होगी निर्मलता होगी समर्पन की भावना होगी अटूट विश्वास होगा उसके अनुसारी राज जी का हुपम होगा कि इस आत्मा को इतने जान की सुभा देनी है और बाणी की समझ इतनी आनी है यदि हमारा हिर्दे निश्ठुर है हमारा हिर्दे राज जी के प्रेम से रहित है आप चुपाईयों के सब्दों की ब्याख्या कर सकते हैं लेकिन राज जी का जान वास्त्विक रूप में आपके हिर्दे में पूर्ड रूप से नहीं विराजमान हो पाएगा क्योंकि वारी क्या कहती है कि इस मेहर देखो मेहबूब के तमको आप बढ़ाए खुद खसम जिसकी वारी है उसकी किर्पा के बिना आपके हिर्दे में ज्यान का प्रकास नहीं हो सकता अन्य था हिंदी के जितने प्रुफेसर हैं सभी वारी की विसे सच्चे होते हैं उनके जिन प्रुफेसरों के हिर्दे में राजी के प्रतिप्रेम नहीं होगा चाहे हिंदी के किसी कावे की कितनी प्रकार से व्याख्या क्यों न कर ले कभीर जी की वाणी की कर लेंगे नानक जी की वाणी की कर लेंगे तुलसी के ग्रंद की कर लेंगे लेकिन तारतम वाणी की विस्तित व्याख्या नहीं हो पाएगी जब तक उस हुर्दे में राजी के लिए प्रेम, समर्पन, सर्धा, विश्वास का सिंगासन तयार नहीं होगा इस दिए कह रहे हैं जो लो हुक्मे इलम को कहिया नहीं समझाए तो लो सोरू हुँ आपको क्यों कर सके जगाई एक बात कहीं जा रही है जो लो हुक्मे इलम को यानि राजी के दिल की इक्षा से जो लो हुक्मे इलम को कहिया नहीं समझाए यानि इलम को हुक्म समझाता नहीं है भाव क्या है हमारे हिर्दे में तार्तम वाणि का प्रकास जब तक नहीं होता है तब तक दोलो सो रूँ आपको क्यों कर सके जगाए भाव क्या है? जब तक तारतम वाणी का प्रकास हमारे हिर्दे में नहीं होगा तब तक कोई भी आत्मा ये दावा नहीं कर सकती है क्या मेरी आत्मा जागरित हो गई है पहले से ही प्रसंग चल रहा है पहले दिन से किसी न किसी रूप में कि ये जागनी के ब्रहमान है और जागनी के इस ब्रहमान में हमारी आत्मा कैसे जागरित हो ये हमारे लिए विशेस मत पूले यदि हमने 18708 चुपाईयों को याद कर लिया 18,700 चुपाईयों की अकेले कई भासाओं में ब्याख्या कर दे तो भी ये गरंटी नहीं है कि हमने वाणी को यथार दुर्प से समझाए हम सबदार्थ करने के अधिकारी है वाणी के गुसर रहिस्यों को जानने के अधिकारी तब तक नहीं हो सकते जब तक हमारा हिर्दे अक्षरातीत के प्रती प्रेम से समर्पन से कोमलता से लबालब नहीं हो जाए जब तक हमारे हिर्दे में प्रियतम के प्रेम की मिठास नहीं आती तब तक बाणी के गुछ रहिस्यों को जानने का अधिकार हमें प्राप्त नहीं हो सकेगा और हमारी आत्मा राजी का जब तक दिदार करके एक-एक अंग की सोभा में डूब नहीं जाते तब तक हमें जागरित होने का भी सुख नहीं मिल सकता पहले आप देखेंगे स्री देवचन जी के तन से आडिका लिला होती है सब सुन्दर साथ चमतकारों में फच जाते हैं उस आडिका लिला के रस में इतना डूब जाते है कि परंधाम की वाणी के आउतरन नहीं होने से कोई सोचें नहीं पाता कि हमारी आत्मा की जागनी क्या है जब सागर की वाणी उतरती है, स्रिगार की वाणी उतरती है तब सुन्दर साथ के मन में तड़प होती है कि नहीं अब हमें अपनी आत्मा के धां मिर्दे में युगल सरुकी छबी को बसाना है श्रीजी के साथ दिप बंदर से ही सुन्दर सा जुड़ना शुरू हो जाते हैं मसकत बंदर अवासी बंदर से होते हुए पुना सूरत में सब इकठे होते हैं पांच सो का एक कारवाँ चलता है जो उदैपूर्थ जो हरद्वार उदैपूर्थ से होते हुए मंसौर औरंगाबाद राम नगर से पन्ना पहुचते पहुचते पांच हजार की संख्या में परिवर्टित हो जाता है संख्या है पांच हजार की उसमें जब स्रिंगार की वाणी अतरित होती है सागर की वाड़ी ओतरित होती है तब सुन्दर साथ की वास्तविक जागनी लेला सुरू होती है यहीं बैठे-बैठे सुन्दर साथ परमधाम के 25 पक्चों को देखने लगते हैं नक्सेक सिक्तक युगल सुरुप की छपी को देखने लगते हैं सब के हिर्दे में युगल सुरुप की छपी बस जाती है और एक भूम का तयार होती है कि उसको हमें एक आधर्स मानें उस जागने लीला को आधर्स मानें आप सुन्दर साथ सोचते रहते हैं राजी परले नहीं करते हैं परले क्यों करेंगे जो समय निश्चित जिस समय हो जाएगा लेकिन उसके पहले यदि आप परमधाम चाहते हैं तो उसके लिए तयार रहना होगा ब्रज से राज में जाते समय बांसरी वज़े थी और सबने अपना तन छोड़ दिया था छटे दिन की लिला में यह नहीं कहा जा रहा है कि आप अपना सरीर छोड़ दिए उसमें तो सरीर से मरना था मन से भी मर गई थी सभी गोपियां और सरीर से भी मर गई थी इस समय तो यह कह जा रहा है कि भले ही आप अपने एसी कमरों में रहिए संसार का सुख लिजिए संगे समंधियों के बीच भले ही रहिए लेकिन पहला अस्थान राजी के प्रेम को द आप अपने वातान उकूलित घरों में रहतेवे भी यदि राजी से सच्चा प्रेम करेंगे तो बिना सरीर छोड़े बिना कष्ट के राजी आपको यह बैठी बैठी जागनी कर सुख देंगे लेकिन यदि आप हंसते हुए यह सब नहीं करेंगे तो रो रोकर करना ही बढ नहीं होगा लेकिन मूल सरुपने एदिन की ने निकिया मकर्र ताइब एचानो जिनत इक ख़बर किसी भी तन को राजी नहीं यह नहीं बताया है कि माह बुले कभूगा वो मूल सरुपने अपने हाथ में ले लिया है क्योंकि इस चिंगार ग्रंत का दूसरा प्रक्रण है उस प्रक्रण से पहले प्रक्रण की अंतिम चुपाई में गाया है, काया, एते दिन हक जिस गाया, लदुनी का बेवरा कर, हकी हुकम हाथ अपने लिया, जो दिया था महमत के सिपर, अमूल सुरुप, सब को मारिफत का दरवाजा खोल देना चाहते हैं, सब के लिए, इसलिए सिंगार का वर्ण करने से पहले ही प्रक्रण में कह दिया, कि अब तक मैं महमती जी के तन से जरूर वर्ण करवाता रहा हूं, अपनी सोभा का, अपनी धाम का, सब कुछ सारा ग्यान दे दिया है, सागर में मैंने सारा अपना सिंगार भी वर्ण कर दिया है, लेकिन अब सिं नाम के पिछल लड़ा है, सब्तों के पिछल लड़ा है, रिति रिवाजों के पिछल लड़ा है आप सुचे, क्या हमारी इस्तिती बन पाई है कि हम परमधाम में प्रविश्च कर सके जिस तन में आत्मा है वो तो परमधाम जाएगे लेकिन यदि हम इसी अवस्था में परमधाम में जाएगे तो हमारी आत्मा के साथ अमिट गुना जुड़ा रहेगा कि हमने राजी को रिजाया क्या राजी तो यदि इस जागनिल्या में हमें कष्ट से रूला कर भी चित्वनी में लगा देते हैं तो समझ लेजिए हमारे लिए एक अच्छा ही रहेगा क्योंकि भले ही हमारे जीव को माया के कष्टों से जूचना पड़ेगा किसी न किसी बहाने हम राजी के प्रेम में तो डुबे इंद्रावती जी किरंतन में कहती है मैं तो चाहिया सुख को परधनी की मुझ पर मेहर ता थे दुख फिर फिर लिया अब सुख लागत है जहर हम मेहर सागर कपाट क्यों करते हैं माया का सुख पाने के लिए इंद्रावती जी कि आत्मा कहती है स्री महामत के इन दुख को मोल नकिव जाए लाख वेर सिर दीजिए तो भी सरभर नावे दाए एक दो बार नहीं लाख वार अपनी गर्दन काट काट कर इसलिए निचावर कर दिया जाए कि राच्ची आपने मुझे माया का दुख दिया जिस दुख के कारण मुझे विवेक हुआ तो उसका बदला तब भी नहीं दिया जा सकते है लेकिन हम तो दुख चाहते ही नहीं दुख बिना नहोवे जागने करें से कोट उपाय आप सुब सुन्दर साथ नारियल क्यों चुनाते हैं मिठाई के पैकेट क्यों चुनाते हैं पाठ में 55,000, 21,000 की निच्छावर इसलिए देते हैं ताकि माया का हमारा दुख कुछ कष्ट हो जा दूर हो जाए आपको राजी से प्रेम नहीं है मैं आपके लिए नहीं कह रहा हूं मैं पूरे देश में फैलेवे 40 लाग सुन्दर साथ के लिए कर रहा हूं कि सुन्दर साथ मैर सागर का पाठ इसलिए करता है कि संसारी खष्टों से निवर्त हो जाए बहुत कम हो गये 110 से भी नीचे 110 अंक से भी जो है नीचे 10.さいद हो जाए तो भी बहूत बड़ी बात है जो राजी से मैर सागर का पाठ करके ये कहें कि राजी हमें माया का दुख देते रहे ताकि हम आपको अपने दिल में हमेशा बसाए रखें दरौपती ने यही तो मांगा था कृष्ट से कृष्ट एक बार बहुत फिदा हो गए कहते हैं दरौपती जो तुझे मांगना हूँ मांग ले दरौपती कहती है कि आप ऐसी किरपा कर दिजे कि हमेशा हमारे उपर संपत दुप विपत के पहार टूटे रहे हैं युदिश्टी जला गए कि दरौपती तुने क्या कर दिया अभी तो बनवास जेले इतना भेंकर युद जेल कर अब राज मिला है जदी दुख नहीं आएगा तो आप परमात्मा को भूल जाएगे यह कृष्ण ही है जो हमारी हमेशा रक्षा करते रहे हैं हर संपत की घड़ी में एक दुरौपती आपको सर्मिंदा कर रही है आप तो परमधाम की ब्रमात्मा है जो होगा ठीक होगा जो हुआ है ठीक हुआ है और भोईस में भी जो होने वाला है वो भी ठीक होने वाला है क्योंकि वो कहता है दुख ने देव फोल पांकड़ी देखो सीतल ने जब वो स्वैम कर रहे हैं कि मैं फोल की पांकड़ी से आपके उपर प्रहार किया जाए तो उतना वी कष्ट आपको नहीं दे सकता जिन जुबां मैं दुख कहूँ सो जुबां करूं सत टूप राज जी कहे रहे हैं कि परमधाम की अत्माओ मेरी जीवा से यदि दुख सब्द तुमारे लिए उच्चरित हो जाए कि तुम्हें दुख हो तो मैं इस जीवा के सो टुकडे कर दूँ ऐसा आपका प्राणिस्वर अक्ष्ट आती थे इतना अस्वासन मिलने के बाद भी आप रोते हैं गिल गिलाते हैं मेर सागर का पाठ करते हैं उलाहने देते हैं राज जी हमको जल्दी से दुखों से निकाली हैं आप क्यों नहीं बिश्वास करते हैं आपका प्राणिस्वर आपके हिर्दे मंदिर में बस्ता है आप यदि उसकी अर्धांगनी हैं आप उसकी प्राणिस्वर हैं हिर्देश्वर हैं ब्रह्म हात्मा हैं तो क्या उनको इतनी समझ नहीं है कि अपनी अंगनाओं को दुख देना चाहिए इसलिए एक कटूट बिस्वास रखें कि हमारा प्रितम पलपर हमारे साथ रहता है और उसने जो भी किया है या जो कर रहा है है या जो करने वाला है उसमें हमारी किसी ने किसी रुप में भलाई है कल पना किजिए यदि मिराज को हबसे में जाने को नहीं मिलता यदि सेथ लक्षमरदास को कंगाली का मुख नहीं देखना पड़ता तो परड़ाम क्या होता सेथ लक्षमरदास अपना बेवसाय चलाते रहते वे लालदास नहीं बन पाते और स्री मिराज सारे आरपों को जहल कर हबसे में नहीं जाते तो मिराज स्री राज कभी नहीं बन पाते इसलिए जब आपने अपने हाथ उनके हाथों में पकड़ा रखा है तो अटूट विश्वास रखिए इंद्रावति जी की आत्मा वही कह रही है साथो शरूप मैं बनन सातो शरूप अखंड मैं बनन कि ये सिरले दो राज पान्च अर्स जीम पर बोजण दिया सिरी सुरूपों के क्यों मुल्ण सुरूप ने कहीं नहीं कहा कि मैं कह रहाँ संकेत वे से कर दिया कि कहने की सुभा कालबूत को दे श्रीमुख वारे धनिये कही कहने की सुभा कालबूत को दे यह बात तो कही गई है लेकिन हर जगा महामती कहे दिख दिया गया है क्योंकि महामत कहे से समझेंगे सुंदर सा कि तो महामती जी की वाड़ी है महामत कह रहे है साचेत भी किया गया है लेकिन एक पर्दा डाल दिया गया है इसलिए इंद्रावती जी की आत्मा के दोरा धाम दने हमें छटे देन की लिला में ये विशे सुरुप से सिखापन दे रहे हैं कि अब हमें करना किया चाहिए हुक्म से इल्म समझ में आता है या इस चौपाई का भाव है जब रुह को जगावे हुकमा आत्मा को हुक्म जगाता है हुक्म कैसे जगाता है राज जी के दिल के प्रति आपने अपना समर्पड किया तो इल्म यानि ज्यान का प्रकास आपके हिर्दे में आ जाता है ज्यान क्या कहता है लक्ष को दर्जाता है पूरी वाणी का ज्यान क्या कहे रहा है कि जिसने यह वाणी कही जिसकी यह वाणी है जिसने यह खेल दिखाया है और जो आपका प्राणिस्वर है उसको अपने हिर्दे मंदिर में बसा लिजिए पूरी वाणिका सार यह यह जारे दीवे टाल्यो सुन सुहाग त्यारी पतंग पाम्यों बैराग का कयानों करित्या इंद्रावतिय जी की आत्मा कहे लिए जदी पतिंगा अपने सुहाग अंधेरे से अलग नहीं रह सकता जो वो जीव तड़ी ए रीथ नो मू के अंधेर नीप रीथ जब माया का एक पतिंगा अपने सुहाग अंधेरे के बिना नहीं रह सकता तो तू तो परमधाम की आत्मा है तू राजी के बिना किसे रह रही है राज से लेकर क्यामत नम्मा तक के हर वाणी में एक ही पुकार है कि हर कोई अन्भो करे कि मैं अपने प्राणिस्वर से अलग नहीं हूँ लेकिन हमने तो राजी को एक देवी देवता समझा है जो हमारी पुजास पद्धिती से है जो हमारी चढ़ावे से खुस हो जाए हम अपना हिर्दे नहीं चढ़ाना चाहते है समर्पन के लिए हम कुछ रुपिय ही तो देते हैं हमारी मासी काम देनी एक लाकी है तो 2000 रुप्या राजी के नाम पर चढ़ा देते हैं कौन सी बड़ी हमने कुर्बानी कर देगी कुर्बानी का नाम सुन मौमिन उलसत अंग पीछे है ते जो मौमिन दौल दिया तीन संग आप अपना दिल तो देने के लिए तयार नहीं है क्य सूरज के उगने से पहले विस्तर छोड़ने से पहले परिवार के किसी सदस को देखने से पहले क्या आप राजी को देखते हैं क्या विस्तर पर आप जब सोने लगते हैं काम धाम से ठके होकर क्या आप अपने प्राणिस्वर को दिल में बसा करके सोने का प्रयाज करते हैं यदि आप संगे समंधियों से मिलने के लिए घंटों निकाल सकते हैं तो राजी की चित्वनी के लिए आधा एगंटा प्रदिन क्यों निकाल सकते हैं? इसका उत्तार मिलेगा कि हमारे दिल में अभी वो भावना नहीं पैदा हुई है. जिस दिन हर सुन्दर साथ ज्यादा न बात कहीं जा रही है कि इल्म समझ में कब आता है? जब राजी का हुप्म होता है. राजी का हुप्म कब होगा? जब हमारे हिर्दय में राजी के लिए सर्धा, समर्पड, पिस्वास, प्रेम का अंकूर फूटेगा तब राजी का हुप्म होगा कि इसको वाणी का विजधा कम या किसी को ज्यादा नहीं देंगे, सब के लिए बराबर है, उनका न्याय सब के लिए बराबर है, चाहें भी हारी जी हो, चाहें मिही राज हो, रास के अंदर इंद्रावती जी की आत्मा ने जो कुर्बानी की उसी का परड़ाम हुआ क्योंकि रास में अंतरधान लिला के पेस्चाथ इंद्रावती जी की आत्मा ने स्रिकृष जी का अविने किया इसी सोभा के कारण इसी कुर्बानी के कारण इंद्रावती जी को इस जागनी लिला में अक्षरातीत की सुपा मिली अखिर विहारी जी तो देवचन जी के पुत्र है, संगे पुत्र है लेकिन जो मिहराज के अंदर विरा है, तड़फ है, सुर्धा है, समर्पण है वो विहारी जी के पास नहीं है इसलिए परमधम की आत्मा होते हुए भी विहारी जी खाली खाली रह जाते है तर देव चैंजी के पुत्र होते अभी ब् Crown जी को कुछ नहीं मिलता एक तरफसा कुण्डल है एक तरफसा कुमार साकुण्डल ने अपना सब कुछ ने छवर कर दिया साकुणडल के पास कुछ नहीं है पहले बनों में भागते फिर रहे हैं मुगल सेनह उनका पीछा कर रही है छिप छिप कर छापा मार जुद लड़ते हैं और एक तरफ साकुमार दिली के तक्ते ताउस पर बैठी हुई है अपने अत्यचार का डंका मनवा रही है नजाने कितनों को फासी पर चरवा देती है साकुमार की आत्मा लेकिन साकुमार खाली रह जाती है उस तन से और साकुमार की आत्मा बाजी मार ले जाती है ऐसा नहीं कि राजी साकुमार को कुछ अलग करवाते रहें बिहारी जी से बिहारी जी के उपर कुछ अलग करवाते रहें नयाई का सिंहासन तो सब के लिए है ये जरूर समर्पन की भावना से कहा जाता है कि जानो तो राजी रखो जानो तो दिलगीर या पाक करू हादी पना या बैठाओ माही तक्सिर मिराज को हादी की सुभा मिल जाती है और अंजेब को गुनेगारों की सुभा गुनेगारी का कलंक लग जाता है जो आत्मा जितना भी स्वास करेगे कि मेरा प्राणिस्वर मेरे पास रहता है मेरे प्राणिस्वर मेरे से प्रेम करता है मेरे और उसके बीच में माया के कोई दिवार नहीं है तो उसको वैसा ही अन्पा होगा, यदि आपको विस्वासी नहीं होगा कि राजी आपके पास हैं तो राजी क्या करेंगे राजी ने तो वाणी में सब कुछ दर्सा दिया है, इसलिए जागनी होगी तो राजी के हुक्म से आप यह बहना जरूर गड़ने में माहिर हैं, कि जब परमधाम के हैं, तो राजी नहीं जाएंगे परमधाम के हैं, राजी का हुक्म ही सब कुछ कर रहा है, तो हुक्म ही हमें जिगाएगा, हुक्म ही हमें बाणी का ज्यान भी देगा, लेकिन कब कुछ सर्तों के साथ आप आप लेटे रहे हैं वाणी पढ़ए नहीं और कहें कि अपने आप ज्यान आजाएगा तो प्रकृत reminds कि मर्यादा नहीं तोड़ी जाएगे तब तो अल्ल इस्थाई भंग हो जाएगी हर कोई लेटा रहेगा और सोचेगा कि अपने आप ज्यान आ जाएगा परड़ाम क्या होगा सारा समाज विनास की गर्द में चला जाएगा आपको पढ़ने का नाटक करना पड़ेगा आप वाणी का चिंतन कीजिए समर्पन भावना के साथ कि आख्षरतीत मैं आपकी ब्रह्म वाणी का चिंतन करने जा रहे हूँ अपनी किर्पा का दर्वाजा खोलिए मेरे धा मिर्दे में महर की एकबूर डाल दीजे कि ब्रह्म वाणी का प्रकास हो जाएगा जब इस भावना के साथ आप राजी के प्रद समर्पन भावना दर्साएंगे तो आपके हर्दे में जान का प्रकास हो जाएगा लेकिन जैसे कि मैंने पहले ही कह दिया है या यदि आपने अहंग के गरंति लेकर कि मेरी बुद्धी इतनी तेज है मैं अपनी बुद्धी के बल से सारे बाणी का जान गरहन करनूगा तो पूर्ण जान नहीं आएगा दूसरी तरफ जागर्ति के समंद में यदि आप यह भावना ले लेते हैं कि राजी अपने आप जगाएंगे हमें कुछ नहीं करना है तो ये भी होने वलड नहीं है जगाएंगे राजी लेकिन जीव को उसका सुख मिलना है आत्मा के लिए कोई नियम नहीं है जीव के लिए तो नियम है जीव को यदि उस सुख का रसस्वादन करना है तो जीव को चित्वनी में बैठना पड़ेगा जिसे आत्मा तो दर्ष्टा है आप दो घंटे बैठते हैं, तीन घंटे, चार घंटे बैठते हैं आपके पैरों में दर्द होता है कमर में दर्द होता है मन भागता है तो यह तो जीव को कोसोटी पर कसा जा रहा है जीव इस माया का है इस दिये जीव को यदि परमधाम के अखंड सुक का रस पाना है तो कोसोटी पर अपने को खरा सित करना पड़ेगा इस दियम से वो बच नहीं सकता इस कारण इस प्रक्ड़े में यह बात दर्साही गई है कि राज जी के हुक्म से सब कुछ होता है तो किस प्रकार से होता है हमें आलत से की चादर ओढ़ने का कोई अधिकार ने एक बात आप देखिए पूरे वितक में अश्ट पहर की लेला में देखिए क्या कहीं लिखा है कि सुन्दर साथ चार-चार-चार-पांच-पांच-गंटे जगे रहती है सुन्दर साथ की आँखों में नीद नहीं है हां वितक में चुपाई जरूर आई है सबसे पहले उठी आम नौ से बारा बज़े की जो चर्चा होती है तो जीव सिष्ट मनाती रहती है जल्दी से जल्दी कि चर्चा सब कब समाफ्द होगी उभ्याकुल रहती है और पैर फैला कर सोने में सब से आगे रहती पैरणाम क्या है पांच हजार की जमात है और próρτα से तिन की जो अर्चा होती है उसमें कभी 20 कभी 25 कभी 40 कभी 50 100 की संख्यां भी कभी पूरी नहीं होती है त्कर remarasiah है 500 ब् 12-3 भी उसकी आखों में नीद नहीं है और सबको जगाने वाले स्री राज वो सुक्सेज्जा पर पलंग पर लेटे-लेटे सुनते रहते हैं कौन क्या कर रहा है वो तो परमधाम में भी जागरत हैं कालमय के ब्रमान में भी जागरत हैं मीराज के धा मिर्दे में जरूर बैठ हैं सुन्दर साथ यहीं सोच रहा है कि स्रीजी के लिए हमने कौमल स्य भिछा दी है स्रीजी तो सो रहे होंगे लेकिन ऐसा नहीं है वह आप आत्मा इंद्रावती किये और जिस तन को अक्षरतीत ने जागने का नित्रत दिया है वह तन सब सुन्दर साथ की तरह तो पैर फ बखते हैं तो सब की आवाजे सुनते रहते हैं कि ए चर्चा की जो अर्चा कर रहे हैं कब भूलत और नहीं कर रहे इस तरह कि दस्ताल की लीला जो होती है उसमें यहीं बैथे बैठे सुन्दर साथने सब कुछ दिखका तैसा इत होता गया जैसा हजूर हुकम करत जो कुछ हो रहा है राजी के हुपम से हो रहा है लेकिन करनी माफ़क गृपा गृपा माफ़क करनी ये माफ़क दो अंकूर के जिसका जितना अंकूर होता है वैसी करनी करता है और जैसी वो करनी करता है राजची उसको वैसा ही फल देते जिसे प्रेम की रहा पर चल नहीं पाती है वो कर्मकान की रहा पकड़ेगे उसको दिखाना होगा कि देखिए मैंने पांच माला कर लिये पांच बार तारदम का पाट कर लिया है उसको जोर जोर से बाणी का पाट करके दिखाना होगा कि मैं बाणी की ज्यान में डुबी बढ़ी हूँ वो अपने प्रेम का अपने भक्ति का प्रदर्शन करेगी इस तोरी सिष्ट के पास कर्मकान का जाल तो नहीं होगा इल्म की विसेस्ता होगी और भक्ति की विसेस्ता होगी प्रमसिष्टी के पास मारिफत का इल्म होगा हकीकत का इल्म होगा और हिर्दय प्रेम से लवालब भरा होगा हिर्दय में प्रेम छलकता फिरेगा सुनत बिछोवा हादी का साबित राके पिंड दिख दिख पड़ोतीन अगले वन्नाही बतनी अखन एक पल भी वो धाम दनी से अलग नहीं रहना चाहिए क्योंकि उसका जीवन ही अच्छरतीत के लिए परिक्रमागरंद के पहले प्रक्रम में निचाने कितीन चोपाईयां ब्रह्मात्माओं के प्रेम के समझ में कहीं गई है कि प्रेम बसे पिया के चित ब्रह्मसिष्टी का स्रिंगार क्या है प्रेम प्रेम के बिना ब्रमसिश्टी एक पल भी दुनिया में नहीं रह सकती इसलिए संसार को पीठ देकर ब्रहमात्मा राज्जी के लिए अपने प्रेम का दर्वाजा खोले रखेगी अपने रूम रूम में राज्जी का प्रेम बसाएगी और इस अवस्था में उसकी आत्मा जागरित होकर 25 पक्षों में विहार करती है युगल सुरुप के नक से सिख तक की सुभा में विहार करती है राजी का हुकम सब पर रहेगा जो जितनी कुर्बानी करेगा छटे दिन की लीला में उसको उतना ही भल मिलता जाएगा चाहे वो ज्यान का छट्र हो या चित्वनी का छित्र हो आत्म जागरिती के लिए एक पंख ज्यान का लगाना पड़ेगा एक पंख प्रेम का लगाना पड़ेगा मैं तब रूह आपे छिप जाए जब रूह को जगाव हैं कं तरौ daher जारी है जब आत्मा जागृत होती है तुरू वो आत्मा पीछे वो छिप जाती है यानि अपने अस्तित को समाप्त कर देती है अपने अस्तित को अभान किस पर होता है जब निद्रा है निद्रा है तो मैं हूँ निद्रा हट जाएगी तो स्वलिला अद्वेत का बोध हो जाएगा कि नहीं, कि मैंने तो कुछ नहीं किया एक पौराणी घटना का मैं दिर्ष्टान दे रहा हूँ उससे आपको यह सारी बात समझ में आ जाएगी एक बार गरूण के मन में भावना आ गई कि विश्ण भगवान को तो मैं ही सवारी करता हूँ मैं उठाकर के ले जाता हूँ यति मैं नहीं रहूँ तो विश्ण भगवान क्या कर लेंगे विश्ण भगवान के मन में यह बात आ गई कि गरूण को अभिमान हो गया है उन्होंने कहा कि गरूण आप तो महान सक्तिसाली है मेरी अंगली का वोज थोड़ा उठाईये तो एक अंगली गरूण के पंग पर रखती गरूण को ऐसा लगा कि सारे ब्रह्मान का वोज मेरे पंग पर आ गया है उत्तरपने लगे चर्णों में गिर पड़े यहीं बात है हमारी आत्मा को कि राजची कितने भी सुभा दे दे मैंने उस दिन चुपाई कही थे जो कोई मारे इन दुस्मन को करे सब दूनी को असान पहुचावे सबो चरन धनी के तो भी लेना न तिनकुमान यदि आप सारे ब्रह्मान को अकेले ही तार्तम देने की सामर्थ रखते हैं संसार के सारे विद्वानों को अकेले ही जीत लीजिए और परमधाम के ज्यान का प्रकास पहला कर सारे ब्रह्मान को अकेले तार्तम दे दीजिए तो भी मन में भावना नहीं लीजिए कि मैंने किया है इसने किया है उस अक्षरतीत नहीं किया है इसलिए बार-बार आपको वाणी के अंदर यही कथन आएगा कि जो कुछ किया है सब राज जी नहीं किया है सब राज जी के किरपाश से हुआ है उनके हुक्म से हुआ है वाणी की तो बाद आप जदी एक तरफ रख कर संसारी ग्रंथों को भी देखेंगे तो यह इस्वर सिक्ष्ट गीता में करते हैं कि है अर्जुन अंकार के ग्रंथ से बढ़ा हुआ यह जीव स्वयम को करता भोगता मानता है और अंकार के ग्रंथियों में फस जाता है सुभाविक है कि जीव प्रकृत के सुखों का भोग करता है तो बिस्यों का स्यावन महीं करता है ऐसा नहीं समझने चाहिए कि हम चोरी करें तो कहेंगे देंगे कि राजी के हुक्म से हमने चोरी किया हमारा दोस्त नहीं है जीव जब बुरे कर्म करता है तो वो उसका संसकार है यह राजी के हुक्म से नहीं हो रहा है राजी का हुक्म आत्मा के लिए जीव को उतना ही मिलेगा जितना की वो कुर्बानी करेगा इसलिए हर सुन्दर साथ इस तत्त को समझे कि राजी के हुक्म की लिला कैसी है राची का हुक्म किस प्रकार हमारी आत्मा में जान का प्रकास करता है या हमारी आत्मा को जागने की तरफ ले चलता है तब रहे शिर हुक्मे ये बात कहीं जा रही है जब रू को जगावे हुकम तब रू आपे छिप जाए तब रहे सिर हुकम के यानि किस ने जागरित किया हुकमन ने जागरित किया देखिए बीतक का प्रसंग स्यामा जी को राजी तीन बार दर्संद देती है उनके धाम हिर्दे में भी बैठ जाते है फिर भी उनने जागरित नहीं कहा जा रहा है अवेश जाको में देखे पूरे सो जोग माया की नीद हो उनको अर्ध निद्रा में कहा गया है आधी नीद है आधी जागरती है बरस निनानवे लो रही हुरम निनानवे बरस तक परदे में रही यानि 16-138 में स्री देवचन जी के अंदर स्यामा जी की आत्मा परविष्ठ होती है और 17-137 तक वो परदे में उनको रहा हुआ कहा जाता है सदी इगारही बीच में मेरी बातिन खुली नजर दस्वी इसा इगारही इमाम 17-45 में इगारवी सदी पूर्ण माली जाती है 17-35 में 1090 हिजरी था यानि 10 कम इगारवी सदी 17-45 में वो पूर्ण हो जाती है तो परदेड़ाम क्या हुआ 17-48 में मारिफत सागर आउतरित होता है 21 सदी में जब पूर्ण माथी पूरी धाम में परण धाम की बाणी अतरित होती है तो यहां बैठे बैठे सब सुन्दर साथ में उसका रस लिया होता है इंद्रावती की आत्मा को पूर्ण जागरिती की सुभा मिलती है और इंद्रावती वहां दिर्ण निष्चे करके करती है कि धनी जगाए एक लिए मैं जगाओं बांधे जुथ राज जी ने मुझे अकेले जिगाया है तो मैं जुथ बांध करके जगाओंगी जिस स्यामाच जी को हम बड़ी रूह कहा करते है श्यामाच जी को जागरित नहीं कर सकते थे लेकिन ये लीला ह Südya मैंने पहले ही कहा देवचण जी के तन से बंदगी के लिला होती है रूप अल्ला करी बंदगी यामे उनकी में तो गुना कहिया इन पर जो मांग लिया हक भी स्यामा जी के तन से जो 40 साल की अवस्ता तक तरह तक की साधना पद्धी अपनाई जाती है उसमें कहीं न कहीं जीव की मैं बनी रहती है धन्दास सब और पुछत फिरों सुहागनी कोई बतावे पिया ठोल जगा जगब रखते हैं मीराज ने ऐसा नहीं किया मीराज ने स्वयम को निच्छावर कर दिया हफसे में कि मेरे धामदनी मुझे न बंदगी आती है न न कुछ आता है मेरी आत्मा आपका दिदार चाहती है मेरा हिर्दे आपके पृत्समरपद है और आपको मेरे सामने आना ही पड़ेगा विरा की अगनी में तडब तडब कर छे महीने गुजारे उसके पैस्चात युगल सरुप उनकी आत्मदिष्टी के सम्मुक होते हैं बाते होती हैं उनके धामिर्दे में पुना विराजमान हो जाते हैं लेकिन इंद्रावती ने कहीं मैं का बंदन खड़ा होने नहीं दिया इसलिए हम सुन्दर साथ को भी ऐस सिखापन लेना होगा कि दोनों तनों से राजी ने लिला करके हमको दरसाया है कि हम कुछ भी करें तो अब हमसे वो पुरानी भूल नहीं होनी चाहिए जो स्री तेवचंजी के तन से हुई उस समय तो वाणी नहीं उतरी थे लेकिन छटे दिन की लिला में सुन्दर साथ को जितनी सुबधा मिली है उतना ही कठोर बंदनों से भी हमें गुजरना पड़ेगा उस समय की भूल छम में है छटे दिन की लिला में भूल छम में नहीं है क्योंकि उस समय वाणी नहीं थी इस समय वाणी है जब तक भूली नीद में तब तक नहीं दोस जब जागी हक किल में भूली सीर अफसोस देवचन जी के तन से तो वाणी नहीं उतरी थी उनके जीव को तो यह नहीं मालम था कि समरपड की भासा में कुछ मांग नहीं रखी जाती है समरपड आपने कर दिया तो यह मत कहिए कि हमने आपकी इतनी बंदगी की है तो राजी यह किजिए आज हम सुमदर साथ बाणी पढ़ते हैं बाणी पर व्याख्यान देते हैं सैक्लो पाठ कर लेते हैं और उस भूल को दराएंगे तो कहीं न कहीं हमारे उपर अमिट गुना चाजाएगा यहीं बात इस चुपाई में दर्साही जा रही है यहां हुक्मे इलमा समझाए इस तरह से हुक्म से इलम को समझा जाता है राजी के हुक्म ने इलम इलम दिया जान का प्रकास दिया राजी ने जो जान का प्रकास दिया उस जान के प्रकास में हमारी आत्मा विरह की रह अपनाती है मारिफ़त देवे इसक, इसके होई दिदार इसके मिलिये हक्सों, इसके खुले पटदार मारिफ़त का इल्म आता है तो क्या होता है? हमारे अंदर प्रेम आता है प्रेम आता है तो धनी के दिदार होते हैं दिदार होते हैं तो हमें अपनी परात्म भी दिखती है नक्से सिख तक की सुभा बस जाती है तो उसको क्या करते हैं राजी का दिदार हुआ तो हमारी आत्मा ने जागरत देगी मूल में क्या है राजी के दिल का हुप्म राजी के दिल में इक्षा होगी तब ही हमारी आत्मा को जागरित होने की सुभा मिलेगी लेकिन यह इक्षा अन्यास नहीं होगी हमें अपने जीव को कसोटी पर खरासित करना पड़ेगा आप हुक्म के बहाने चादर तान करके सो नहीं सकते हैं अकरमने नहीं बन सकते हैं आप हुक्म के बहाने माया के विश्यों में लिप्त नहीं हो सकते हैं क्योंकि जीव को तो कसोटी पर कसे बिना जब देवचन जी के लिए छूट नहीं है मिराज के लिए छूट नहीं है तो आपके लिए छूट कहां से हो जाएगी बिना हपसे में मिराज को तरपाए राज जी उनके धामेदे से लेला नहीं कर सकते थे बिना स्री देवचन जी को कसोटी पर कसे हुए राजी देवचन जी को भी वो осв नहीं दे सकती चाहें वो लालदास जी हो चाहें मुकंदास जी हो चाहें महारजाद छट्रसाल जी क्यों नहों सब को कसवटी पर तपाये वी जैसे लुहे को अग्णि में तपाया जाता है तो लुहा आग के समान धाकने लगता है उसी तरह से जागन लिला में सब को परिक्षा की कसोटी पर कसा जाएगा उनके जीव को उस युग बनाए जाएगा तभी वो सोभाती जाएगी अन्था सारी मर्यादाएं तूट जाएगी हर कोई अलस प्रामात का सिकार हो जाएगा कि राजी सब कुछ है तो वह ही करेंगे क्यों हम चित्वनी करें क्यों हम वाणी के चिंतन में डुबें क्यों परिस्त्रम करें जब तक ये अलस वादे मुनुवरतियां हमारे हिर्दय मन्दिर में रहेगी तब तक हमें जागरित कहलानी का अधिकार ने हैं आप कल्पना कीजिए सिंगार ग्रंद में राजी के एक एक अंका कितना मुनोहारी वर्णन है नित्रों की तरफ जब जाते हैं तो बाणी पुकार करके कहती है देखो नैना नूर जमाल जोरू बरसन को अरवा हुए जोर्स की सोच जिन जावे खिन भूल यदि आप इस अंसार में किसी प्रेमी की तरफ देखते हैं तो साहिद उसके नेत्रों से पलक हटाने की इक्छा नहीं करती है और आप के लिए नजाने कितनी बार राजी ने अपने नेत्र कमल का वर्णन किया है अपने माथे का वर्णन किया है अपने घुगराले बालों का वर्णन किया है अथिलियों का वर्णन किया है कलाईयों का वर्णन किया है नाखूनों का वर्णन किया है प्रातकाल दोपर की चर्चा में अपने सुना था हिर्दे कमल पर आए हुए हारों की सुभा के समन्त में कि राची का हिर्दे कमल कितना सुंदर है उनके बाजुबंद, कमर, चेरण कमल, घुटना, भूंटी, टखने, एक एक अंग का कितना विश्थित वढ़न है और इतना बढ़न होने के पेसाथ इंद्रहुती की आत्मा कहे रही है कि मेरे तन से या बढ़न कैसे हो जा रहा है ये बहुत असर की बात है मेरा हिर्दे इतनी अनंत सोभा को कैसे बिक्त कर पा रहा है जिसकी एक छलक मिलने से यह जीव सरीर को छोड़ सकता है और मैं कह करके भी इस सरीर को धारण किये रही हूँ तो ये राजजी के हुक्म के बिना संभाव नहीं हो पाएगा सौंदर्य की उस राज़ को देखने के पिसचाथ जीव में इतनी समर्थ ही नहीं होती कि अपने सरीर को रखे क्योंकि उस से उसको अलग करेंगे तो तर्ब करके प्राण छोड़ देना चाहता है लेकिन राज़ी का जब हुक्म होता है कि नहीं इस तन से अभी कारी कराना है तो हिर्दे इतना मजबूत कर देते हैं कि वह हिर्दे राज़ी की सोभा को देख भी लेता है जो हक देखे टिका रहे सोई अर्स के तन सोई करे मूल मजगूर सोई करे बर्नन राज़ी के दर्सन के पेस्चात्वी जो तन ठिका रहता है समय लेना चाहिए कि वह परमधाम की आत्मा है और परमधाम की आत्मा है राज़ी को यथार रुप से देखती है पुर्ण रूप से बरनडित करती है या कभी नहीं मन में सोचना चाहिए कि राजी का दर्सन करेंगे तो हमारा सरीर छूट जाएगा कभी भी नहीं छूटेगा कि वे एक सर्थ होनी चाहिए आपके हिर्दे में राजी के लिए अटूट प्रेम होना चाहिए आंग के गरंती को हटा दीजिए यदि आपने अपने आंग के गरंती को हमिशा के लिए हटा दिया तो अनन्त सौंदरी को देखने के बाद भी आपके हिर्दे में जो सकती आएगी उसके बल पर आपका हिर्दे अपने सरीर को समाले रखेगा हर पल राजी आपके साथ है मैंने कहा राजी की मेहर पलपल बलस्ती रहती है उसके लिए गोटा परायन क्या हो सकता नहीं है मैं यह नहीं कहता कि आप मेहर सागर का पार्टनर केजिए छोटे बच्चों से कराईए लेकिन यह तो समझिए मेहर का सागर कहते किसको है उसके हिर्दे में अनन्त प्रेम उमर रहा है अनन्त वाहदत का सागर कर रहा है अनन्त सौंदरी की रासी जो अक्षरातीत के हिर्दे में है वाहदत के सरूपों में स्यामा जी के सरुप में, सक्यों के सरुप में, राजी के सरुप में है आपको यहीं बैठे बैठे जब राजी का नक्से सिख तक सौंदरी दिखने लगे स्यामा जी दिखने लगे आपको अपनी परात्म दिखने लगे पचीश पक्ष दिखने लगे प्रेम की रस्धारा आने लगे वहदत का अन्भव होने लगे अखंड निस्वत का बोध होने लगे कि राजी एक पल भी हमारे से अलग नहीं है और युगल सरुप के नक्स सिख तक की सुभा के साथ इल्म का रस्वे आपके अंगर आने लगे मारिफत का इल्म आपके हिर्दे में आनंद की वर्षा करने लगे तो समझ लेजिए अब हमारे उपर राजी की मेहर की वर्षा होने लगे आठो सागरों का रस्ट जब आपके हिर्दे में उडेला जाए तो इसको कहते हैं राजी की मेहर का होना आप जोपड़ी से जदी करोड़ोपती बन गए प्राइम मिनिस्टर बन गए तो इसको मत मालने चे कि राजी ने हमारे पर मेर की यह तो माया की मेर है जो किसी को भी हो सकती है राजी की मेर राजी की महिमा के अनकुल होगी जब तक राजी के हिर्दे का रस मेहर करकर अपने को संतोस दे सकते हैं लेकिन वास्तविक किरपा वह है मेहर वह है जिसमें राजी अपने हिर्दे कारस आपको उडिल देते हैं इसलिए जब भी आप राजी से मेहर की प्रार्था किजिए तो यह कहिए अपने हिर्दे कारस दीजिए अपना दिदार दीजिए अपना प्रेम दीजिए हमारे दिल से अपने दिल को एक कर दीजिए और कुछ मत मांगे ब्रम्हांड की साहभी नहीं ब्रम्हांड का पद नहीं आपका प्रैने स्वर आपके हिर्दे सिंहासन में मुस्कराता हुआ दिखे इससे बड़े जीवन की उपलब्धी कुछ नहीं होगी और तभी आत्मा अपने को जाकृत भी कर सकती है उस अवस्ता में आत्मा राजी के दिल पर राजी की सुभा को छोड़ कर स्वयम पीछे छिप जाती है यहां है हुक्म से इल्म का समझना और हुक्म से रूह का जाकृत होना जिसमें वस्ता में को पीछे कर लेती है और यह करती है जो कुछ हुआ है तुम से हुआ है हुआ है सब तुम से होगा सब तुम से और जो अब भी हो रहा है वो तुम से क्योंकि परामधाम में तू था रास में तू था ब्रज में तू था, जागनी में तू था हम तो न थे, न हैं और न कभी होंगे जो हम है वो भी तो आप ही है इस दिये इस भेत की लकिर को जब हम समाथ करके अभेता में प्रिविस करते हैं तभी हमें पुरुप से जागरित होने का अधिकार मिल सकता है जागरित होने की सोभा मिल सकती है और जागनी ब्रमान में यहीं सबसे बड़ा मुद्धा है जिसके मार्ग पर हम सब सुन्दर साथ को चलना होगा मैं आसा करता हूँ कि आज सिंगार की चर्चा की ये बाते आपको हिर्देंगम कर गई होगी और मैं धाम देनी से यह प्रतना करूँगा कि सब के हिर्दे में ऐसी भावन आप भर दें धाम देनी जो जागनी के वास्तिक रहस को समझ सकें अब चपाई दोराई जब रुह को जगावे हुकमा तब रुह आपे छिपजाई तब रहे सिर्खुकम के यों हुकमे इलमा समझाई यों हुकमे इलमा समझाई अधिक जानकारी के लिए देखे www.spjin.org कि अगाई बुटव करने दिए भी टेखे यों हुकमे अपाई आपाई यों हुकमे यों झाई